बहुत स्वागत है जी सारे अंदा मैं हाँ सुरिंदर डला एक वर फिर बहुत इंपॉर्टन प्रोग्राम है बहुत इंपॉर्टन इंफिर्मेशन है जी समीर जी तो असी सांजी करांगे लैंडमार्क इमिगरिशन दे चीफ ने सानु सारा नों पता है और पिछले लम्मे सम मैं तो स्टूडन्स नों अडवाईज कर रहे ने और मेरी बेन तीवी है कि गहर मानता प्रापत कंसल्टन्स ने जड़े या एजन्ट्स ने उनना को साधी स्टूडन्स ना जान मानता प्रापत कंसल्टन्स दी सलाद इनाली तुसीं आपने एजूकेशन दे फैसले टैकरो जसमीत जी साड़े नाल मजूद ने सवाल बड़े गहरे ने आज जड़े मैं करने ने मैं ट्रेंड देख रहे हैं कि बहुत सरे विद्यारती ने SDS केटागरी दे रिफ्यूजल नौन SDS केटागरी दे ने उननों वी जाम बिल रहे हैं जड़ों वद्यारती ने नाल कर दे आज ते वद्यारती बहुत ज़ादा कन्फियूजन दे विच ने वद्यारती नों ये लगदा है कि SDS केटागरी दे विच असी नौन SDS केटागरी दे स्टूणन नालो स्ट्रॉंगा हर पक्तों पर फिर भी सड़ा रिफ्यूजल आ गया है सो एधरती का क्लारती दी बड़ी ज़रूरत है ताकि पराने वद्यारती वी जना दे रिफ्यूजल आयने और नालो वद्यारती वी फर्क समझ सकन कि क्यों हो जहां होंदा है कि SDS category देवित refusal ते non SDS category जवीजा जस्मी जी बहुत स्वागे ते तेंकियो सो मच जस्मी जस्मी जी confusion बहुत वटी है सब कुछ SDS category जविद्यारती है जड़ा हो पूरा करता है एक साली फीस वी GICV, non SDS category जवी स्कोर वी कट एक चुछ 5.5, SDS category ज कई वरी 7, 6, 8 फिर वी रिफ्यूजल, अजिया क्यों होंदा है सब तो ज्यादा कोश्चन है मेरतों कुछ देजड़ा, यह वर्ड़ा स्टूड़ा कोश्चन तुसी पुछे है तहां एह ही कोश्चन सब तो ज्यादा स्टूड़ा पे हो दा सवाल है मेरतों कि सर जादा तरसी देख्या है कि कई वरी SDS काटेगरी वाड़े स्टूडेंटनों रिफ्यूजल मिल जानती है और तुसी सौत भी वाद नौन-SDS वीजा एज की अप्रूवल कराते सो पहली गलता में सारे स्टूडेंटनों कहांगा कि SDS काटेगरी वी जे चंगी तरह प्रेजेंट नहीं होएगी तां उन्हों भी रिफ्यूजल मिल सकती है सो SDS काटेगरी ची तुसी तुसी परसंटेज का टेंपर तुसी SDS ओपर तुसी मेन शेर वेच अपना केस लगा रहे हो तां रिफ्यूजल आ सकती है सुपोज तुसी SDS काटेगरी है और कोर्स मिसमैच हो गया तां रिफ्यूजल आ सकती है SDS category है, overconfident हो, form ही सही नहीं परे, जड़े form पर ने सी अपन, वो सही नहीं परे होदे जो कोई गलती हो गई, तहां refusal आ सकती है उस तो बाद experience, SOP, इस सारियां चीज़ां बहुत ज़्यादा matter कर दिया है, जदो तुसी अपनी file put up कर दे हो On the other hand, जैसी देखें कि non-SDS category, जे form ठीक है, course बिल्कुल related लेया गया है, percentage भी बच्चे दी, 75% है गी है Town कोई छोटा लेया गया है, जित्वे already requirement है गी है, population दी, ताँ visa approved हो जानता है So, एही main reasons है गए है, visa approval दे या visa refusal दे, जो मिन्हों लगदा है कि जदो असी अपने consultant दी चोन कर दे है मैं हूँ देखता है कि बहुत ही ज़्यादा consultants आज दी डेड़ बहुत competition वद्दा जा रहे हैं और consultants बहुत ज़्यादा markets है गए है, पर मैं कहना है तुसी जरूर जाओ, check करो, किन्ना तजरुब है, किन्ने visa approval दाएने, किन्ने difficult cases उन्हों ने deal कीते है इस सारा कुछ चेक करना एक parent दे ना ते या एक student आज दी रेट चे जड़े सारा सारा दिन अपने phone ते, social media ते, live रेंदे ने, उन्हों नों जरूर चेक करना, verify करना जरूरी है और मैं करना है कि करी company दी जदो तुसी background तो satisfy हो जान देओ, ता बेशक तुसी अपना case लगा साग देओ, इस सारा कुछ verify करना तो बाद ही तुसी अपना case start करो बिल्कुल ठीक है, so, बड़ी important information है जड़ी सानू दत्ती है जश्मीदी ने, जश्मीदी, being consultant, क्योंकि तुसी teacher भी रहे हो, तुसी बहुत सारे students नों guide कर देओ, तुसी जदो फाइल अप्लाई कर देओ, तुसी केडिया गलना वद्यार्थी नों दस देओ, तो केडिया गल स्टूडेंट था वीजा लगे चुके ऐसी और उननों दोस्त मेरे को लाए, बीकॉम है, स्टूडेंट उदी प्रफाइल डिस्क्स कर देओ, और दो बारी पेपर दे चुके और इकचा साथे पांच बैंड आ रहे हैं, so, advice मेरी उन्हों इतना रही है कि बेटा, जे तुसी एस फाइल थे अपनी तुसी फाइल परसीड कर देओ, तब वीजा चांस कह सकते हैं कि सतर परसंट है, और जे तुसी अपनी फाइल एच करके लाओगे तब वीजा चांस असी परसंट है, क्यों? क्योंकि तुसी ग्रैजवेट हो, हुण शूटन कहें ता मेरे पैरेंट्स क मंगालो, fees pay करो, tuition fees pay करो, GIC account खोलो, सारा 45 days to 60 days दा प्रोसेस है, तद तक तुसी जड़ा अपना पेपर बुक किता होगा, रिजल्ट आ जाएगा, तो जे तो जादा होगे, आपना नवे रिजल्ट दे नाल तो आड़ी फाइल, आम बैसी चे लावाँगे, जे नहीं होए, तो आपना टाइम तो नहीं वेस्ट होगा, जेड़ा, पराणे आइलेट से बैंड ते भी लगानी ही सी फाइल, तो आपना टाइम बैस्ट नहीं होगा, बट बी प्रपेर्ड, फिर बच्चे दा एक सवाल सी बड़ा इंटरस्टिंग, ओदे नाल जड़े आये होई सी, उन मैंनों ओदे दे भी बड़ा इक डिस्टेल डिसकॉशन होई, सपोज बच्चे दा वीजा आ जानता है, सपोज इना बैंड ते ही इनी प्रफाइल ते ही बच्चे दा वीजा आ जानता है, और बच्चा जदो अपनी पी आरली फाइल लगाएगा, ता हो बीकॉम शो करेगा और फ्रॉड करके उन्हों ओथों डिपोर्ट कर देता जाएगा, हूं तुसी बीकॉम शो नहीं कर रहे पर पी आरली फाइल ली ता बीकॉम दी लोड होएगी, सो चूट नहीं, कोई तो अडे नाल किसे दा चंगे सबंद नहीं है, कोई शिकायत भी कर सागदा है, और आट बीकॉम शो करके रिफ्यूजल लेना फिर भी ठीक है, प्लस टू शो करके वीजा लेना गलत है क्योंकि लॉंग टर्म चो उदा नुकसान है, तो जो दो में तुसी फाइल लगाओ, ता सच बोलके अपनी फाइल लगाओ, सही टांगनाड अपनी फाइल लगाओ, सही नाड ही अपना कंसल्टेंट चूज करो, और सही टांगनाड अपने डॉकुमेंट्स प्रपेर करो, मेरी सारे स्टूडेंट्स नो उनादे पैरंट्स नो एडवाइज रहेगी, बल्कुल ठीक है जी, बहुत ही इंपोर्टन इस प्रोग्राम चे साधे नल जसमीज जी ने फाइल, तुसी खासता औरते कीडिय अंगला ना ख्याल राकने हो, ताकि सक्सेस रेट हाई होगे, जदो नौन एजदीस फाइल हो जानती है, कई वारी बच्चे एटी परसंट माक सुन्दे बच्चे दे, पर एकचा साधे पांच बैना चार वारी पेपर दे चुगया है, नौन एजदीस फाइल है, पर तो आड़े दास किले हैं तो आड़े खेती बाड़ी बहुत चंगी है, तो आड़े बैंक चा बहुत पैसे पहें हैं, जरूरी है कि बच्चा फिनैंचली साउंड है, तो ए सारिया चीज़ां जो आपा हाइलाइट कर दे हैं, तो एक चा साध लिए चीज़ां ने चंगे पाक ने उनना नो जस्टिफाई करना पेंदा है, बहुत तरीकी दिना अलसम जोना पेंदा है, ताहां कि डिड़ा ओफिसर है, जिनना ने थवर्डी फाइल ते काम करना है, प्रसेसिंग ओफिसर है, वो तो आड़े इस हाईलाइट कीते होए प अपना प्रफाइल पे जो फोन करो, वटसेप करो, info at immigration.com, आँ माफ करना, info at landmark immigration.com ते तुसी email भी कर सकने हो, personally जसमीच जीनों टाइम लेके मिलो, यहां किसे भी landmark दे office विजट करो, और clarification और confusion अपनी दूर करके तुसी file लगानी है, और जसमीच जीनों जरूर मिलन दी कोशि करो, thank you so much.